Hello everyone, welcome back to my channel. So today we are going to discuss about the topic ground motion and earthquake. दोनों सिमिलर ही होते हैं, बस डिफरेंस क्या है कि groundmotion एक वाइडर टर्म है और earthquake उसके अंदर आता है। जैसे earthquake का मतलब क्या होता है, भूकंप। तो earthquake आता है उसकी वजह से बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन होती है। और earthquake आता है ये हमें पता कैसे चलता है कि earthquake आया है, जब हमें वो वाइब्रेशन, जब हमें वो झटके महसूस होते हैं। तो अगर हमारी ग्राउंड, अगर हमारी लैंड या अर्थ पे कोई भी वाइब्रेशन होता है तो उसी को हम क्या बोलते हैं, groundmotion. और उस वाइब्रेशन का one of the major cause क्या है, earthquake. यानी कि एक सबसे बड़ा वाइब्रेशन का नाम जिसे दिया जाता है वो क्या है, earthquake की वजह से ही ज़्यादातर groundmotion होते हैं। बाकी और भी रीजंस होते हैं जो हम डिस्कस करेंगे, बट इन दोनों का रिलेशन क्या है कि groundmotion और earthquake आपस में रिलेटेड हैं, क्वाइट सिमिलर ही हैं, बट groundmotion उन सारी चीज़ों को इंक्लूड करता है जिसकी वजह से हमारी जो अर्थ है उसके अंदर वाइब्रेशन आ सकता है। बट earthquake सिर्फ और सिर्फ सिस्मिक एक्टिविटीज़ को इंक्लूड करता है कि टेक्टोनिक प्लेट्स की मूवमेंट की वजह से जो हो रहा है वो हमारा क्या है, earthquake है। So first of all what is the meaning of ground motion. तो groundmotion को हम groundshaking भी बोल सकते हैं या फिर सिस्मिक शेकिंग भी बोल सकते हैं। groundshaking, groundmotion सारी चीज़ें एक ही हैं कि जब हमारी अर्थ वाइब्रेट करती है उसमें जब मोशन होता है उसी को हम क्या बोलते हैं, groundmotion. और इसको सिस्मिक शेकिंग क्यों बोल सकते हैं, क्योंकि सबसे बड़ा मेजर रीज़न जो है groundmotion का वो क्या है, earthquake. और earthquake किससे होता है, सिस्मिक वेव्स की वजह से होता है, टेक्टोनिक प्लेट्स की वजह से होता है, इसीलिए इसका नाम हम सिस्मिक शेकिंग भी बोल देते हैं। ये जो मेनली जो groundmotion है वो किसकी वजह से कोज होता है, release of energy in earth crust, कि जो हमारे अर्थ का क्रस्ट है वहाँ पे huge amount of energy release की वजह से groundmotion होता है। और वो क्यों होती है, सिस्मिक वेव की वजह से। तो अगर हम शो करें with the help of diagram या किसी भी तरीके से तो ये कंप्लीट क्या होगा, अगर हम एक पूरा सर्कल बना रहे हैं तो ये सर्कल तो क्या है, groundmotion, यानी कि एक वाइडर टर्म, और इस सर्कल के अंदर एक पार्ट है वो है हमारा क्या है, earthquake. यानी कि groundmotion का ही एक पार्ट क्या है, earthquake है। groundmotion का मतलब क्या है कि जब भी हमारी अर्थ क्रस्ट या फिर जब भी हमारी अर्थ में कोई मूवमेंट होती है उसमें वाइब्रेशन होती है तो वो हमारा क्या हो गया, groundmotion, यानी कि एक वाइडर टर्म है। अब groundmotion earthquake की वजह से भी हो सकता है, earthquake की वजह से भी हो सकता है, लैंडस्लाइड की वजह से भी हो सकता है, किसी एक्सप्लोजन की वजह से भी हो सकता है, या किसी अदर रीज़न की वजह से भी हो सकता है। तो ये तो है groundmotion. अब groundmotion क्या हुआ, एक वाइडर टर्म जो बाकी बहुत से रीजंस की वजह से हो सकता है, बट मीनिंग क्या है groundmotion का कि उसकी वजह से शेकिंग हो रही है, हमारी जो अर्थ है उसमें वाइब्रेशन हो रहा है। बट इसको हम सिस्मिक शेकिंग क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसका सबसे बड़ा जो रीज़न है वो हमारा क्या है? Earthquake. Earthquake किसकी वजह से होता है? सिस्मिक वेव्स की वजह से होता है। इसीलिए इसका एक और नाम क्या है? सिस्मिक शेकिंग भी है, क्योंकि groundmotion का सबसे बड़ा जो कोज है वो क्या है? Earthquake है। बाकी चीज़ें भी कंट्रीब्यूट करती हैं, बट सबसे ज़्यादा क्या कंट्रीब्यूट करता है? Earthquake. Now causes of groundmotion. अब आपको ये और ज़्यादा अच्छे से समझ आ जाएगा कि groundmotion, अर्थ के अंदर जो वाइब्रेशन होती है उसके पीछे क्या-क्या कोजेज हो सकते हैं, क्या-क्या रीजंस हो सकते हैं। तो first and foremost and major reason of groundmotion is earthquake. Earthquake क्या होता है? जब भी हमारी जो प्लेट्स होती है, जैसे जो earthquake है तो earthquake क्यों होता है? जो हमारी अर्थ है उस पर जो टेक्टोनिक प्लेट्स बनी हुई हैं, जब वो मूव करती हैं, अगर ये हमारी अर्थ है, ये प्लेट से बनी हुई है, अगर एक प्लेट दूसरी प्लेट्स के साथ मूव करेगी, एक दूसरे से टकराएँगी, तो ऑब्वियस सी बात है कोई भी चीज़ एक दूसरे से टकराती है, दूर जाती है, तो उसमें अगर मूवमेंट होती है तो उसकी वजह से वाइब्रेशन होगा हमारी कंप्लीट अर्थ के उस अर्थ के उस कंप्लीट एरिया के ऊपर जहाँ पे वो प्लेट मूवमेंट कर रही हैं। अगर ये हमारी पूरी अर्थ है और यहाँ पे प्लेट मूवमेंट कर रही हैं तो ये यहाँ का जो एरिया होगा कंप्लीट, यहाँ पे क्या होगी, एक वाइब्रेशन फील होगी और उसी को हम क्या बोलते हैं, groundmotion. तो earthquake क्या है? सिस्मिक वेव्स या फिर टेक्टोनिक प्लेट्स की मूवमेंट की वजह से, या तो वो एक दूसरे के टुवर्ड्स, एक दूसरे के, जैसे ये दो प्लेट्स हैं तो अगर वो एक दूसरे के पास आ रही हैं तो भी मूवमेंट होगा, अगर ये दो प्लेट्स हैं एक दूसरे से दूर जाएँगी तो भी मूवमेंट होगा। किसी भी तरीके का टेक्टोनिक प्लेट में मूवमेंट होने की वजह से जो वाइब्रेशन क्रिएट होता है दैट इज़ earthquake. और earthquake one of the major reason है groundmotion का। Now second is volcanic activity. Volcanic activity क्या होता है? ज्वालामुखी। जब ज्वालामुखी फटती है तो जब वो ब्लास्ट के साथ फटती है तो ऑब्वियस सी बात है जब वो ब्लास्ट होता है तो उसके साथ बहुत ज़्यादा एनर्जी रिलीज होती है और उस एनर्जी के साथ वहाँ पे एक वाइब्रेशन क्रिएट होती है। तो अगर वोल्केनिक इरप्शन हो रहा है तो वो एक वाइब्रेशन क्रिएट करेगा, एनर्जी रिलीज़ करेगा और उस एनर्जी को रिलीज़ करने से क्या होगा, groundmotion होगा। तो पहला रीज़न क्या हुआ, earthquake. देन सेकंड क्या हुआ, वोल्केनिक इरप्शन या वोल्केनिक एक्टिविटी की वजह से। थर्ड क्या है, एक्सप्लोजन्स। एक्सप्लोजन का आपने क्या देखा है कि जैसे जो ह्यूमन के थ्रू होते हैं, इसमें हमारा क्या है, अगर कोई एट-, एटम बॉम्ब होता है या फिर किसी भी इस तरीके के एक्सप्लोजन बनाए गए माइनिंग के लिए, माइनिंग करते हैं तब भी हम एक्सप्लोजन करते हैं। तो एक्सप्लोजन का मतलब क्या है, किसी भी तरीके के बॉम्ब, इन सारी चीज़ों का जब हम एक्सप्लोज करते हैं, वो जब फटते हैं तो उसकी वजह से भी वाइब्रेशन होता है, क्योंकि कहीं पे भी ऐसी चीज़ें हो रही हैं जो भी हमने पढ़ा होगा या फिर जब हम टीवी वगैरह में देखते हैं तब भी हमें पता चलता है जहाँ पे बॉम्ब वगैरह फटते हैं वहाँ पे ज़मीन एक बार हिलती है, तो वो इसका मतलब क्या है, हमारा ग्राउंड मूव कर रहा है, तो वो भी किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, groundmotion के लिए। Fourth is landslide. Landslide तो ऑब्वियस सी बात है groundmotion के लिए रिस्पॉन्सिबल होगी, बिकॉज लैंडस्लाइड अगर हो रही है तो इसका मतलब क्या है, लैंडस्लाइड को हम हिंदी में क्या बोलते हैं, जब ज़मीन खिसकती है, भूस्खलन, इसका मतलब एक ज़मीन अपना मीन्स जो भी एरिया है उसे छोड़ के आगे की तरफ बढ़ रही है तो वो लैंडस्लाइड है। और अगर लैंडस्लाइड हो रही है तो अगर वो ह्यूज अमाउंट ऑफ landslides है जो ज़्यादातर हिली एरिया में होती है, वहाँ पर क्या होता है कि बहुत ज़्यादा एरिया नीचे की तरफ आ जाता है, ज़मीन पर गिर जाता है। तो जैसे अगर हमसे कोई चीज़ गिर जाती है वो बहुत भारी होती है तो भी एक वाइब्रेशन क्रिएट होती है। तो अगर एक कंप्लीट एरिया गिर रहा है, कहीं से फिसल रहा है और वहाँ से खिसक के नीचे की तरफ आ रहा है, तो वो भी क्या कर सकता है, groundmotion क्रिएट कर सकता है। माइनिंग, माइनिंग जब हमने एक्सप्लोजन डिस्कस किया तब भी हमने बोला था कि माइनिंग का मतलब क्या होता है, जैसे कोयला वगैरह ये फिर डायमंड वगैरह ढूंढे जाते हैं, खुदाई की जाती है इसके लिए, ज़मीन के अंदर खोदा जाता है, उसी को हम क्या बोलते हैं, माइनिंग। तो जब हम डिगिंग करते हैं, ज़मीन के अंदर खोदते हैं, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, किसी ना किसी ब्लास्ट का यूज़ करते हैं ताकि एकदम से ही ज़्यादा एरिया को खोदा जा सके, इसके बजाय कि लेबर लगाएँ और वहाँ पंद्रह दिन खुदाई की जाए। तो इसके बजाय हम क्या करते हैं, ब्लास्ट वगैरह का यूज़ किया जाता है, बॉम्ब वगैरह का यूज़ किया जाता है। और जब इन सारी चीज़ों का हम माइनिंग के अंदर यूज़ करते हैं, वो भी groundmotion को क्या करता है, क्रिएट करता है। टेक्टोनिक एक्टिविटी, टेक्टोनिक एक्टिविटी का मतलब क्या है, जितनी भी टेक्टोनिक प्लेट्स होती हैं उनकी मूवमेंट की वजह से भी क्या होता है, groundmotion होता है, जो ऑलरेडी हम earthquake में डिस्कस कर चुके हैं। एंड ह्यूमन एक्टिविटी, इनके अलावा और भी बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो ह्यूमन क्रिएट करते हैं और जिसकी वजह से groundmotion हो सकता है। कई बार हमारी क्या groundmotion होगा या नहीं वो किस पे भी डिपेंड करता है कि हमारी लैंड की कैसी कैरेक्टरिस्टिक्स है। अगर हमारी जो लैंड है उसकी सोइल काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है, तो वहाँ मोशन के चांसेस कम होते हैं। बट अगर हमारी लैंड जो है वो वीक है तो वहाँ पे groundmotion के चांसेस ज़्यादा होते हैं। और वो वीक क्यों बनती है, डेजर्टिफिकेशन की वजह से, डिफॉरेस्टेशन की वजह से, अगर हम इरेगुलर प्रैक्टिसेस वहाँ पे कर रहे हैं, ओवर कंस्ट्रक्शन वहाँ कर रहे हैं, या फिर हमारी एग्री-, एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस सही नहीं है, तो ये सारी चीज़ें भी क्या करती हैं, groundmotion में कंट्रीब्यूट कर सकती हैं। Now what are the characteristics of ground motion? तो first is amplitude of ground motion. Amplitude का मतलब क्या होता है, एक kind of height. This refers to the maximum displacement और movement of ground from its resting position. कि एक्चुअल में देखो मोशन हो रहा है तो इसका मतलब कोई ना चीज, कोई ना कोई चीज़ अपनी जगह से खिसक कर कहीं और जा रही है। तो एम्पलीट्यूड क्या बताता है कि कितना हाइट है उसकी, मीन्स एक्चुअल में कितना मैक्सिमम एरिया है जो खिसका है, जो रिप्लेस हुआ है, अपनी जो ऑलरेडी पोजीशन थी उससे दूसरी पोजीशन पे गया है, वो मैक्सिमम मूवमेंट कितनी हुई है उसे जो डिटरमाइन करता है that is amplitude. Then frequency, frequency क्या होती है, ground motion is composed of various frequency. Frequency बहुत तरीके की होती है और हम उस फ्रीक्वेंसी को आइडेंटिफाई करते हैं, उस फ्रीक्वेंसी की स्टडी करके ही हम ये पता कर सकते हैं कि जो earthquake हुआ है या जो groundmotion हुआ है वो कितना ज़्यादा इंटेंस था। अगर उसकी फ्रीक्वेंसी हाई है तो इसका मतलब सडनली groundmotion हुआ है, एकदम से earthquake आया है जो छोटे टाइम के लिए रहा है, बट उसका इंटेंसिटी क्या थी, काफ़ी हाई थी। अगर उसकी फ्रीक्वेंसी कम है यानी कि लो फ्रीक्वेंसी है इसका मतलब हमारा जो groundmotion हुआ है, जो भी वाइब्रेशन या earthquake हुआ है, वो क्या था, धीरे धीरे आया है, रैपिडली नहीं आया, धीरे धीरे हुआ है, लेकिन लॉन्ग टाइम पीरियड के लिए चला है। अब देखो, जैसे हम ग्लोबल वार्मिंग की बात करें, ये सिर्फ एग्जाम्पल है, ये groundmotion का एग्जाम्पल नहीं है, बट शॉर्ट और लॉन्ग को समझने का एग्जाम्पल है। अगर ग्लोबल वार्मिंग हो रही है तो ऐसा तो नहीं है कि आज हमने कंस्ट्रक्शन ज़्यादा कर दी तो ग्लोबल वार्मिंग हो गई। ये सालों से, मीन्स टू मैनी ईयर से, 10-15 साल से लगातार इतना एमिशन हो रहा है, उसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग हो रही है। तो ये क्या कोई रैपिड चीज़ तो नहीं हुई ना, ये सडन नहीं हुई, धीरे धीरे हुई है, तो स्लोली हुई है। अगर स्लोली होगी तो लास्ट कितने के लिए करेगी, ज़्यादा टाइम के लिए करेगी, जैसे ग्लोबल वार्मिंग है। और ऐसे ही earthquake कब आया, तो earthquake का हमें पहले कोई आइडिया नहीं था कि earthquake आ सकता है, सडनली आया, 3 सेकंड के लिए आया, तो ये क्या है, रैपिड हुआ। तो वो किसके लिए करता है, शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए रहता है। इसी तरीके से जब groundmotion होता है तो वो भी कैसा हो सकता है, लॉन्ग टाइम पीरियड के लिए भी हो सकता है और शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए भी हो सकता है। देन ड्यूरेशन, ड्यूरेशन डिटरमाइन करता है कि माइनर था या मेजर earthquake था। यहाँ पे earthquake लिखा हुआ है बिकॉज groundmotion का मेन जो कंपोनेंट है वो earthquake ही है, earthquake की वजह से ही ज़्यादातर groundmotion होते हैं, इसलिए इन्हें इस तरीके से भी एक्सप्लेन किया जाता है। ड्यूरेशन यानी कि कितने टाइम के लिए वो रहा, 2 सेकंड, 5 सेकंड, 8 सेकंड, कितने पर्टिकुलर टाइम के लिए groundmotion हुआ है। ड्यूरेशन और फ्रीक्वेंसी में क्या डिफरेंस है, फ्रीक्वेंसी डिटरमाइन करती है किस तरीके का था और ड्यूरेशन बताता है कितनी देर तक था। देन डायरेक्शनैलिटी, डायरेक्शनैलिटी यानी कि, कि हमारा जो groundmotion हुआ है उसकी डायरेक्शन क्या थी, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन थी, वर्टिकल डायरेक्शन थी, और ऐसा भी हो सकता है कि दोनों डायरेक्शन एक ही टाइम पे हो, वो ज़्यादा हमारे लिए डिस्ट्रक्टिव होता है। देन साइट इफेक्ट, कि हमने जो अभी जब कॉजेज डिस्कस कर रहे थे तब भी इसे डिस्कस किया था कि हमारी जियोलॉजिकल कंडीशन कैसी है, लैंड की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, वो भी इम्पैक्ट डालती हैं groundmotion के ऊपर। जैसे हमने एग्जांपल लिया था कि अगर हमारी सॉइल वीक है या फिर स्ट्रॉन्ग है, तो आपकी जो लैंड है, जो लोकल जो जियोलॉजिकल कंडीशंस हैं, वो भी इन्फ्लुएंस करती हैं कि वहाँ पे साइट पे earthquake होगा या नहीं होगा, या groundmotion होगा या नहीं। अगर एक स्ट्रॉन्ग एरिया है, स्ट्रॉन्ग जियोलॉजिकल एरिया है, तो वहाँ पे अर्थ की शेकिंग की या फिर groundmotion के चांसेस जो होते हैं वो कम होते हैं। Now P waves and S waves. P waves stand for primary waves and S wave stand for secondary waves. Primary wave क्या है, जब भी earthquake आता है या groundmotion होता है तो सबसे पहले आने वाली जो वेव्स होती हैं वो प्राइमरी वेव्स होती हैं, और प्राइमरी वेव्स को जो फॉलो करती हैं यानी कि उनके बाद जो वेव्स आती हैं वो सेकेंडरी वेव्स होती हैं, और प्राइमरी वेव्स ज़्यादातर एक ही डायरेक्शन में फ्लो करती हैं। During earthquake, primary and secondary seismic waves propagate through earth and causing different kind of ground motion, कि डिफरेंट तरीके के groundmotion क्रिएट कर सकती हैं। बट ये याद रखना जो सबसे पहले आती हैं वो हमारी क्या होती है, प्राइमरी वेव्स, और उसके बाद जो आती हैं वो हमारी क्या होती है, सेकेंडरी वेव्स।
Then attenuation which means weak, यानी कि ये वीक कब पड़ता है। अब जैसे earthquake आया है या groundmotion हुआ है तो ऐसा तो नहीं है कि वो लगातार होता ही रहता है, वो कुछ टाइम पीरियड के लिए ही होता है, उसके बाद वो वीक हो जाता है, मीन्स नॉर्मलाइज हो जाता है। बट जितनी देर में वो आता है वो ही बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन क्रिएट करके चला जाता है। बट ये वीक पड़ता कैसे है, जब हमारी जो it weakens when it travel away from seismic source, यानी कि वो अपनी सिस्मिक सोर्स से दूर चला जाता है, जहाँ पे एक्चुअल में मूवमेंट हुई है वहाँ से एनर्जी रिलीज़ हुई। अब जब वो एनर्जी रिलीज़ होते होते दूर चली जाएगी तो ऑब्वियस सी बात है कि वो वीक हो जाएगा। जहाँ पे एक्चुअल में जैसे earthquake, आप खुद का एग्जाम्पल लेके देखो, अगर आप एक ऐसे एरिया पे हो जहाँ पे earthquake है और आप वहाँ से दूर चले जाते हो तो आपको वो फील नहीं होगा। सिमिलरली अगर जो एनर्जी है वो हमारे सिस्मिक सोर्स से दूर चली जाती है तो वो क्या पड़ जाती है, वीक पड़ जाती है, और फिर earthquake क्या हो जाता है, लाइट हो जाता है। So these are the characteristics of earthquake. Now what are the impacts of earthquake और groundmotion? दोनों के इम्पैक्ट सेम ही होते हैं क्योंकि दोनों की वजह से क्या हो रहा है, हमारी अर्थ शेक करती है। स्ट्रक्चरल डैमेज, बिल्डिंग वगैरह, क्योंकि हमने बहुत से एग्जाम्पल्स देखे हैं disaster के अकॉर्डिंग कि कितना ज़्यादा disaster ये क्रिएट करता है। आपने न्यूज़ में भी देखा होगा कि जब earthquake आता है या groundmotion होता है तो बिल्डिंग्स वगैरह सब डैमेज हो जाती हैं। तो ये स्ट्रक्चरल डैमेज कोज करता है। Loss of life and damage, यानी कि किसी को इंजरी हो जाती है, किसी की जान ही चली जाती है, ऐसे भी ये इम्पैक्ट्स डालता है। Psychological and emotional impact, psychological impact कैसे डालता है, जिन लोगों ने अपने क्लोज्ड वन को खो दिया है, मीन्स कि किसी के फादर की डेथ हो जाती है, किन्हीं के बहुत अच्छे फ्रेंड्स वगैरह, तो इन सब वजहों से क्या होता है, उनका एक इमोशनल डिप्रेशन क्रिएट हो जाता है, उनका जो मेंटल स्टेट है वो वीक पॉइंट पे चला जाता है। तो जो earthquake है वो क्या करता है, साइकोलॉजिकल एंड इमोशनल इम्पैक्ट भी क्रिएट करता है। इकोनॉमिक लॉस, ऑब्वियसली बात है कि बिल्डिंग, इंफ्रास्ट्रक्चर ये सब डैमेज होगा तो दोबारा से बिल्ड करना पड़ेगा, दोबारा से उस पर पैसे खर्च करने पड़ेंगे, और जो ऑलरेडी उस पर खर्चा कर रखा था वो भी सारा वेस्ट हो गया, तो इकोनॉमिक लॉस तो हमें होता ही है। Disruption of services, disruption of services यानी कि जहाँ पे disaster वगैरह होते हैं वहाँ पे हमें फूड की अवेलेबिलिटी, वाटर की अवेलेबिलिटी या फिर टाइमली जो कनेक्शंस चाहिए होते हैं वो नहीं मिल पाते हैं बिकॉज ऑफ दैट disaster. तो ये जो सर्विसेज हमें चाहिए होती है, जो भी अमेनिटीज़ चाहिए होती है, उनको भी डिस्टर्ब करता है। लॉन्ग टर्म इंफ्रास्ट्रक्चर चैलेंजेस कि हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को बहुत बुरी तरीके से डैमेज कर सकता है जो groundmotion है और earthquake है, और इंफ्रास्ट्रक्चर एकदम से डेवलप नहीं होता, फिर हमें लॉन्ग टर्म उसमें लगाना पड़ता है। जैसे ब्रिजेस हैं, फ्लाईओवर्स हैं, अगर इनका डैमेजेस होता है तो उन्हें बनने में भी काफ़ी टाइम लगता है, तो लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट उस पर डालता है। एनवायरमेंटल इफेक्ट, हमारी जो सराउंडिंग है, एनवायरनमेंट है, बायोडाइवर्सिटी है, उस पर इम्पैक्ट डालता है। Increase vulnerability of future events, कि अगर flood, जैसे अगर earthquake आया है तो वहाँ पे क्या है, जैसे जो बिल्डिंग वगैरह डैमेज हो गई तो उसकी वजह से लैंडस्लाइड भी हो सकती है, earthquake की वजह से लैंडस्लाइड हो सकती है, फ्लडिंग हो सकती है, तो बाकी जो एरिया हैं, बाकी जो disaster होते हैं उनको भी ये क्या कर सकता है, एक तरीके से फोर्स कर सकता है और बाकी वल्नरेबिलिटीज़ को भी इंक्रीज़ कर देता है।
Now earthquake के कौन कौन से स्केल होते हैं? तो दो स्केल होते हैं, रिचर स्केल और उसके अलावा होता है मोमेंट मैग्नीट्यूड स्केल। तो सबसे पहले रिचर स्केल वो डेटरमाइन करने के लिए होते हैं कि कितना ज़्यादा इंटेंस हमारा earthquake था। जब भी earthquake आता है तो उसे मेज़र करने के लिए कि वो कितना सेवर था, कितना हार्मफुल था, कितना ख़तरनाक था, तो उसके लिए हम रिचर स्केल का यूज़ करते हैं। रिचर स्केल में कैसे डिटरमाइन होता है कि उसे ज़ीरो टू नाइन या फिर आप बोल सकते हो टेन उसको पाथ दिए होते हैं और उसके बेस पे डिटरमाइन होता है कि उसकी इंटेंसिटी कितनी थी। अगर ज़ीरो टू वन है तो वो बिल्कुल माइल्ड जो earthquake होता है ना, जो फील ही नहीं होता, ऐसा होता है। टू थ्री फोर पे होता है जो बिल्कुल मीन्स नॉर्मल एक तरीके से, इतना ज़्यादा फील नहीं होता। पहले वाला तो पता ही नहीं चलता कि वो earthquake आया है या नहीं आया। टू थ्री फोर पे होते हैं वो पता चलते हैं, बट इतना ज़्यादा कोई डैमेज क्रिएट नहीं करते, इतने ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव नहीं होते। फाइव और सिक्स पे होते हैं वो मॉडरेट होते हैं, यानी कि वो डिस्ट्रक्शन भी क्रिएट कर सकते हैं, बट बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ डिस्ट्रक्शन क्रिएट नहीं कर सकते, बट आपको फील होते हैं, आपको पता चलता है कि earthquake आया था। सेवन और एट पे होते हैं वो थोड़े हाई होते हैं, मीन्स मॉडरेट से ज़्यादा हाई होते हैं, अबव एवरेज होते हैं, और जिसकी वजह से काफ़ी डिस्ट्रक्शन क्रिएट होती है, लोगों की जान भी जा सकती है, बिल्डिंग भी डैमेज हो सकती है। और नाइन और टेन पे जो होते हैं वो सबसे ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव होते हैं, मीन्स बहुत ज़्यादा ह्यूज अमाउंट ऑफ डिस्ट्रक्शन जो क्रिएट करते हैं वो नाइन और टेन के होते हैं। तो रिचर ने जो स्केल दिया था उन्होंने वन टू टेन करके उस स्केल में दिया था। जैसे वन जो है वो मिनिमम के लिए यूज़ किया जाता है और टेन जो है वो मैक्सिमम के लिए यूज़ किया जाता है कि कितना ज़्यादा वो इंटेंसिटी क्रिएट करता है। जैसे इसके अंदर लिखा भी हुआ है कि जो ज़ीरो और वन के होते हैं उसे हम फील ही नहीं करते। देन टू पे होता है तो वो बहुत स्मॉल होता है, नॉर्मली फील किया बट इतना ज़्यादा इंपैक्ट वो नहीं डालता। थ्री पे होता है वो people near the epicentre feel the earthquake, कि जो उस एपिसेंटर के नियर होंगे, जहाँ पे एक्चुअल में वो मूवमेंट हो रही है वहाँ के लोग इसे फील करेंगे, बट ये इतना ज़्यादा डैमेजिंग नहीं होता। ये जो है वो डैमेज करता है, जैसे कि आपको पता दीवार वगैरह हिलेंगी या फिर कुछ लाइट वगैरह टूट जाएंगी, इस, इस तरीके से फील होता है। ये थोड़ा और डैमेज क्रिएट करता है, उससे थोड़ा ज़्यादा डैमेज क्रिएट करता है। ये ग्रेट डैमेज क्रिएट कर सकते हैं, बहुत अमाउंट ऑफ डैमेज क्रिएट कर सकते हैं। ऐसा हो सकता है कि बिल्डिंग गिर जाए, लोगों की डेथ हो सकती है। और सबसे ज़्यादा जो नाइन और टेन पे आते हैं ये बहुत रेयर होते हैं, इतनी ज़्यादा इंटेंसिटी के आते नहीं, बट जब भी आते हैं बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन क्रिएट करते हैं। अब रिचर स्केल की क्या एडवांटेजेस है कि वाइडली रिकॉग्नाइज है, बहुत जगह पे यूज़ होता है, यूनिवर्सली अडॉप्टेड है, ग्लोबली एप्लीकेबल है, यानी कि हर जगह एप्लीकेबल है, हर किसी भी नेशन में किसी भी जगह पे अगर flood मीन्स earthquake आता है तो उसको आप क्या कर सकते हो, with the help of Richter scale उसे मेजर कर सकते हो। क्विक रिपोर्टिंग आपको इमीडिएट आंसर उसका प्रोवाइड करता है और हिस्टोरिकल कंपैरिजन भी आप कर सकते हो। लिमिटेशंस क्या हैं, less accurate for large earthquake, कि जो रिचर स्केल है वो स्मॉल earthquake के लिए ही ज़्यादातर यूज़ किया जाता है। स्मॉल earthquake यानी कि जो स्मॉल ड्यूरेशन के लिए होते हैं उन्हीं के लिए ज़्यादातर यूज़ किया जाता है।
बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी वालों के लिए यूज़ नहीं किया जाता। Dependent on distance and only useful for earthquake, कि सिर्फ earthquake को ही हम इससे मेज़र कर सकते हैं, किसी और disaster के लिए ये यूज़फुल नहीं है। और ये डिस्टेंस पे बहुत ज़्यादा ओवर एम्फेसाइज्ड है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस उन्होंने डिस्टेंस को दी है कि अगर हम एपिसेंटर के पास हैं तभी ये ज़्यादा यूज़फुल है, अगर हम कहीं और होके मेज़र कर रहे हैं तो वो इतना यूज़फुल नहीं है हमारे लिए। Then second is movement magnitude scale. जो मूवमेंट मैग्नीट्यूड स्केल है वो इम्प्रूवमेंट है रिचर स्केल का, यानी कि जो जो वीकनेसेस थी, जो जो लिमिटेशन हमने डिस्कस की थी रिचर स्केल की, उनको ओवरकम किया है मूवमेंट मैग्नीट्यूड स्केल ने, जिसको हम एम डब्ल्यू स्केल भी बोलते हैं। ये हमारा क्या है, मॉडर्न स्टैंडर्ड है जिसके थ्रू हम earthquake के मैग्नीट्यूड को आइडेंटिफाई कर सकते हैं with the use of formula. इन्होंने कोई ऐसे स्केल नहीं दिया, इन्होंने एक काइंड ऑफ फॉर्मूला दिया है हमें जिसकी हेल्प से हम उसकी इंटेंसिटी को क्या कर सकते हैं, आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो इसके एडवांटेजेस क्या है, इन्होंने किसको फुल, फुलफिल किया है, जो भी हमारी लिमिटेशंस थी रिचर स्केल्स की उनको ओवरकम कर लिया। तो पहली लिमिटेशन क्या थी कि less accurate for large earthquake. तो अगर वो ओवरकम करेंगे तो इसका मतलब उसके एडवांटेजेस क्या हो जाएंगे कि वो लार्ज earthquake को अच्छे से मेज़र कर सकते हैं, उनके लिए ज़्यादा एक्यूरेट है। डि-, डिस्टेंस पे उनकी कोई डिपेंडेंस नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि वो डि-, डि-, मीन्स डिस्टेंस को इतना ओवर एम्फेसाइज्ड वो नहीं कर रही, और ग्लोबल एप्लीकेबिलिटी है और इसके अच्छे रिजल्ट हमें प्रोवाइड करता है। नाउ इसकी भी कुछ लिमिटेशंस हैं। First is complex calculation, because आप हर एक चीज़ का अगर सॉल्यूशन लेके आ रहे हो तो उसे परफॉर्म करने के लिए आपको स्किल्स चाहिए होंगी, इतनी ईजी इसकी कैलकुलेशन नहीं होती, कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशन होती है, ह्यूज अमाउंट ऑफ डाटा ये रिक्वायर करता है। अच्छा डाटा आप इसे दोगे तभी आपको अच्छा रिजल्ट प्रोवाइड करेगा। इसमें जो रिजल्ट होता है उसे पाने में टाइम लगता है, मीन्स ये थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग है। जैसे रिचर स्केल में हमें इमीडिएट रिजल्ट मिलता था, क्विक रिपोर्टिंग होती थी, वो इसमें नहीं होता। और not designed for short period earthquake, because ये रिचर स्केल को ही ओवरकम कर रहा था, उसकी ही लिमिटेशंस को ओवरकम कर रहा था। तो Richter scale one of the best scale है शॉर्ट के लिए, जो शॉर्ट हमारे पीरियड के earthquake होते हैं। इसीलिए जो ये नया स्केल बना एम डब्ल्यू स्केल, ये सिर्फ किस पे फोकस करता है, लॉन्ग पीरियड अर्थक्वेक्स पे, शॉर्ट को ये मेजर नहीं करता। So I hope you are clear with this topic. If you have any doubt please mention in comment section. Thank you, keep supporting.